नमस्कार, आप देख रहे हैं Sansad Samachar, आपके साथ मैं हूँ पराक्रम सिंह शेखावत। Sansad Samachar में हम आपको बताते हैं संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। शुरुआत करेंगे संसद के निचले सदन यानी कि loksabha की कार्यवाही से जुड़ी खबर के साथ। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने loksabha में आम budget 2024-25 पर चार दिन चली चर्चा का जवाब दिया, जिसके बाद वित्त विधेयक सदन से पारित हो गया और आम बजट को loksabha की मंजूरी मिल गई। चर्चा का जवाब देते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि बजट में सभी वर्गों और सभी क्षेत्र को साधने का प्रयास कर सभी तरह की चुनौतियों से निपटने के प्रावधान किए गए हैं, लेकिन दुर्भाग्य से विपक्षी दलों के लोग भ्रम फैला रहे हैं और राज्यों की उपेक्षा का आरोप लगा रहे हैं और राजनीति कर रहे हैं। बजट व्यय में अड़तालीस दशमलव दो एक लाख करोड़ रुपयों का प्रावधान है, जो पिछले साल से सात दशमलव तीन प्रतिशत अधिक है। उन्होंने स्पष्ट किया कि बजट भाषण में कभी किसी राज्य का नाम नहीं लेने का मतलब ये नहीं है कि उस राज्य को पैसा नहीं दिया जा रहा है और उसकी उपेक्षा की जा रही है। उन्होंने विभिन्न राज्यों के लिए बजट में योजनाओं के लिए आवंटन की सूची गिनाते हुए कहा कि उनके बजट भाषण में राज्यों की उपेक्षा करने का झूठ फैलाने की कोशिश की गई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि बजट में पूंजीगत व्यय ग्यारह दशमलव एक एक लाख करोड़ रुपए है, जो कोविड के पहले की तुलना में तीन गुना ज्यादा है। प्रभावी पूंजीगत व्यय पंद्रह लाख करोड़ रुपए से अधिक है, जो पिछले साल के संशोधित अनुमान से अठारह प्रतिशत से अधिक है। उन्होंने कहा कि कृषि और सम, और संबंधित क्षेत्रों के लिए पूंजीगत व्यय एक दशमलव पांच दो लाख करोड़ रुपए है। शिक्षा और कौशल पर व्यय एक दशमलव आठ लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जबकि महिला और बाल विकास के लिए तीन दशमलव दो सात लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ग्रामीण विकास के लिए दो दशमलव छह छह लाख करोड़ रुपयों का प्रावधान किया गया। स्वास्थ्य के लिए एक दशमलव चार छह लाख करोड़ रुपयों का प्रावधान है। उन्होंने कहा कि हर सामाजिक क्षेत्र के लिए बजट पिछले साल से बढ़ा है और दो हज़ार तेरह चौदह की तुलना में कई गुना ज्यादा बढ़ा है। वित्त मंत्री ने कहा कि कोविड काल में राजस्व घाटे और राजकोषीय घाटे का अनुपात अस्सी प्रतिशत था, जो चालू वित्त वर्ष में गिरकर छत्तीस प्रतिशत पर आ गया है और यह पूंजी खर्च में वृद्धि और बजट की गुणवत्ता को दर्शाता है। राजकोषीय व्यवस्था मजबूती की राह पर बनी हुई है। भारत आज दुनिया की सबसे तेज गति से बढ़ रही अर्थव्यवस्था है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर की राजकोषीय स्थिति आज पटरी पर लौट आई है और इस बजट में जम्मू कश्मीर को पुलिस खर्च के लिए बारह हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। इसके अलावा पांच हजार करोड़ रुपयों की और मदद भी दी गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि दो हज़ार तेरह चौदह में कृषि और कृषि कल्याण के लिए इक्कीस हजार नौ करोड़ रुपए थे, जो अब बढ़कर एक दशमलव दो तीन लाख करोड़ रुपए हो गए हैं। किसान सम्मान योजना के तहत 11 करोड़ किसानों को तीन दशमलव दो चार लाख करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और इंडी गठबंधन किसानों को लेकर सिर्फ राजनीति कर रही है। कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार ने एमएसपी को फसल की औसत लागत से 50 प्रतिशत ऊपर रखने के स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू नहीं किया था। यूपीए सरकार ने 2007 में इस रिपोर्ट को दरकिनार कर दिया था। उन्होंने कहा कि बजट में युवाओं के लिए पांच नई योजनाएं शुरू की गई हैं और मुद्रा ऋण योजना में सीमा 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दी गई है। उन्होंने एसबीआई रिसर्च रिपोर्ट का उल्लेख करते हुए कहा कि एनडीए के 2014 से 2023 के कार्यकाल में 12.5 करोड़ रोजगार के अवसर सृजित हुए, जबकि यूपीए के 10 साल के कार्यकाल में यह संख्या मात्र 2.9 करोड़ ही थी। इससे पहले आम बजट पर चर्चा में मंगलवार को भी विभिन्न दलों के सांसदों ने हिस्सा लिया। भाजपा के देवेंद्र सिंह ने कहा कि यह बजट देश की महत्वपूर्ण संसाधन उपलब्ध कराने वाला बजट है। बजट में ऐसे प्रावधान किए गए हैं जिससे बेरोजगारों को रोजगार और महिलाओं को हर क्षेत्र में भागीदारी मिलेगी। भाजपा के डॉक्टर के सुधाकर ने कहा कि ये संतुलित बजट है, इसमें ऐसे प्रावधान किए गए हैं जिससे प्रधानमंत्री का विकसित भारत का सपना पूरा होगा। कांग्रेस की प्रतिभा धानोरकर ने कहा कि बजट में बिहार को विशेष पैकेज दिया गया है तो महाराष्ट्र को नजरअंदाज क्यों कर दिया गया। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि मोदी सरकार के इस बजट से किसी वर्ग में खुशी नहीं है। उन्होंने कहा बजट में पढ़ाई, दवाई, महंगाई और बेरोजगारी को लेकर कोई ठोस योजना दिखाई नहीं दे रही है। उन्होंने कहा कि कोई समाजवादी विचारधारा का व्यक्ति अग्निवीर को उचित नहीं ठहराएगा। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राजेश शर्मा ने कहा कि इस बजट की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसमें जो सहायता बिहार को दी गई है उससे बिहार विकसित राज्यों की श्रेणी में खड़ा होने का मौका उसे मिलेगा। भाजपा के अरुण कुमार सागर ने बजट का समर्थन करते हुए कहा कि बजट में सभी वर्गों को साथ में लेकर चलने की व्यवस्था की गई है। भाजपा के ही जनार्दन सिंह सिग्रीवाल ने कहा कि यह बजट देश को हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने वाला बजट है। कांग्रेस के अल्फ्रेव कनंगम एस आर्थर ने मणिपुर का मुद्दा उठाया। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के अमराराम ने कहा कि सरकार ने बजट में किसानों के लिए कुछ नहीं किया। भाजपा के अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि जिन्हें बजट निर्माण प्रक्रिया का पता नहीं है वो बजट हलवा की बातें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो जानना चाहते हैं कि जीप घोटाले का हलवा, बोफोर्स घोटाले का हलवा, सबमरीन घोटाले का हलवा, अगस्ता वेस्टलैंड का हलवा, चारा घोटाले का हलवा किसने खाया। उन्होंने कहा कि आजकल अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की बातें बहुत की जा रही हैं और ये बात कर रहे हैं उनके लिए ओबीसी का मतलब है only for brother in law commission. उन्होंने कहा कि वो ओबीसी जनगणना की बातें कर रहे हैं जिनकी जाति का उन्हें खुद पता नहीं है। अनुराग सिंह ठाकुर ने इस बात पर कांग्रेस समेत विपक्षी सदस्यों ने जोरदार हंगामा किया। कांग्रेस सदस्य जन बीचों बीच आसंदी के सामने आ गए। अपने वक्तव्य में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने मंगलवार को लोकसभा में कहा कि केरल के वायनाड में भूस्खलन के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं और केंद्र सरकार राज्य को हर संभव मदद कराने के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि गृह मंत्री अमित शाह ने केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन से फोन पर बात की है और सरकार की ओर से हर जरूरी सहायता का भरोसा दिया है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय राज्य मंत्री जॉर्ज कुरियन को मौके पर रवाना किया गया है और वो सदन को विश्वास दिलाना चाहते हैं कि मोदी सरकार राज्य सरकार को हर संभव मदद देने के लिए प्रतिबद्ध है। इससे पहले सदन की कार्यवाही शुरू होते ही शून्यकाल में भाजपा के पुरुषोत्तम रूपाला के पूरक प्रश्न के जवाब में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हमारे लिए किसान की सेवा भगवान की पूजा से बढ़कर है। प्रधानमंत्री के नेतृत्व में किसानों के कल्याण के लिए कई उपाय किए जा रहे हैं, जिनमें किसानों की उत्पादकता बढ़ाना और ये सबसे महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री ने अन्नदाता को ऊर्जादाता बनाने का संकल्प लिया है। सरकार ने किसानों को बेकार भूमि पर सोलर पैनल लगाने की सुविधा दी है। इससे वह बिजली बेचकर भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं और इससे प्राप्त ऊर्जा से अपनी खेती को बढ़ाने का काम भी कर सकते हैं। ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक पूरक प्रश्न के जवाब में कहा कि 100 दिन का रोजगार देना सरकार की प्रतिबद्धता है। मोदी सरकार ने मनरेगा के लिए तीन नए प्रावधान, तीन गुना प्रावधान लागू किए हैं और जरूरत पड़ी तो इसे और भी बढ़ाया जाएगा। ग्रामीण विकास राज्य मंत्री कमलेश पासवान ने एक अन्य प्रश्न के जवाब में कहा कि मोदी सरकार ने मनरेगा का फंड कई गुना बढ़ाया है। वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री जितिन प्रसाद ने एक सवाल के जवाब में कहा, सरकार तेजी से स्वदेशी निर्माण का काम कर रही है और देश की कई कंपनियों को इसका लाभ मिल रहा है। वाणिज्य उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने एक प्रश्न के जवाब में कहा कि यूपीए की सरकार के समय देश को कमजोर किया गया। उस समय पर चीन पर अधिक निर्भरता थी और वहाँ से अधिक आयात किया जाता था। हमारी सरकार ने दूसरे देशों में निर्भरता कम करके देश को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में काम किया है। शून्यकाल में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने केरल के वायनाड में विनाशकारी भूस्खलन की घटना पर दुख जताते हुए सरकार से राहत और बचाव कार्य में तेजी लाने का आग्रह किया। उन्होंने केंद्र सरकार से अनुरोध किया कि बचाव और चिकित्सा देखभाल के लिए हर संभव सहायता प्रदान की जाए और मृतकों को तत्काल मुआवजा दिया जाए। महत्वपूर्ण परिवहन और संचार लाइनों को बहाल किया जाए और प्रभावित परिवारों के लिए पुनर्वास के लिए रोड मैप तैयार किए जाए। कांग्रेस नेता ने कहा कि भूस्खलन संभावित क्षेत्रों की मैपिंग करने और पारिस्थितिकी रूप से कमजोर क्षेत्र में प्राकृतिक आपदाओं की बढ़ती आवृत्ति को संबोधित करने के लिए कार्य योजना बनाने की तत्काल आवश्यकता है। संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा कि कोई भी प्राकृतिक आपदा देश के लिए गंभीर मामला होता है, केरल ही नहीं बल्कि ये सभी के लिए चिंता की बात है।
यह घटना के बारे में प्रधानमंत्री ने केरल के मुख्यमंत्री से बात की है और राहत और बचाव का काम किया जा रहा है। और आइए loksabha के बाद अब आपको बताते हैं संसद के उच्च सदन यानी कि rajyasabha में सदन की कार्यवाही से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। rajyasabha में केंद्रीय बजट और जम्मू कश्मीर के बजट पर चर्चा जारी रही। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि सरकार ने पिछले 10 वर्षों में अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए निरंतर कदम उठाए हैं और केंद्रीय बजट में इस सिलसिले को आगे बढ़ाने की झलक मिलती है। उन्होंने वेतन भोगियों को आयकर में थोड़ी और छूट दिए जाने की वकालत की। भाजपा के भुवनेश्वर कलिता ने कहा, ये सबका साथ सबका विकास पर आधारित विकासोन्मुखी बजट है। राष्ट्रीय जनता दल के प्रोफेसर मनोज झा ने कहा कि बजट में देश में आय की असमानता को कम करने की दिशा में कोई प्रयास नहीं किया गया। भाजपा के दिनेश शर्मा ने कहा कि बजट में किसानों, मजदूरों, युवाओं और महिलाओं के कल्याण का विशेष ध्यान रखा गया है। भाजपा के ही डॉक्टर अनिल सुखदेव राव बोंडे ने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ रही है। निर्दलीय सांसद अजीत कुमार भुयाम ने कहा कि केंद्र सरकार ने पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास पर ध्यान दिया है, लेकिन बजट में असम को विशेष सहायता दी जानी चाहिए थी। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के ए ए रहमान ने कहा कि आवश्यक वस्तुओं के दाम तेजी से बढ़ रहे हैं और आम जनता को दैनिक जीवन में भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। भाजपा के दोरजी शेरिंग लेप्चा ने बजट का समर्थन करते हुए कहा कि बजट में पूर्वोत्तर के विकास के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। शिवसेना की प्रियंका चतुर्वेदी ने बजट को महाराष्ट्र विरोधी बताया। भाजपा के डॉक्टर सिकंदर कुमार ने कहा कि बजट में समाज के हर वर्ग के कल्याण के लिए कदम उठाए गए हैं और ये दुनिया की अर्थव्यवस्था में भारत की विशेष पहचान बनाएगा। आम आदमी पार्टी के संदीप कुमार पाठक और बीआरएस के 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 आर सुरेश रेड्डी, यूपीपीएल के रंगवरा नारजारी, भाजपा के घनश्याम तिवारी, महेंद्र भट्ट और के लक्ष्मण, आईयूएमएल के हासिल बीरन, केरल कांग्रेस एम के जोस के मणि ने भी इस चर्चा में भाग लिया। rajyasabha में सदस्यों ने केरल के वायनाड में भूस्खलन में जान माल के भारी नुकसान का मुद्दा उठाते हुए केंद्र सरकार से राज्य को हर संभव मदद देने की मांग की। सभापति जगदीप धनखड़ ने कहा कि यह बहुत दुखद घटना है और समूचा देश और सदन संकट की इस घड़ी में केरल के साथ खड़ा है। उन्होंने कहा कि केंद्र और राज्य सरकार का नेतृत्व और विभिन्न एजेंसियां तालमेल बनाकर राहत और बचाव अभियान में जुटे हैं। प्रधानमंत्री ने प्रभावित लोगों के लिए अनुग्रह राशि की भी घोषणा की है। सदन में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी इस आपदा पर गहरा दुख जताया और पीड़ितों को हर संभव मदद देने की मांग की। माकपा के जॉन ब्रिटास ने कहा कि केरल में बहुत बड़ी आपदा आई है, चार गांव शेष राज्य से कट गए हैं। भाकपा के संतोष कुमार पी ने इससे राष्ट्रीय आपदा घोषित करने की मांग की। आईयूएमएल के अब्दुल वहाब और केरल कांग्रेस एम के जोश के मणि ने केंद्र सरकार के केरल को हर संभव सहायता देने की केंद्र सरकार से मांग की। केरल के जेबी माथेर ने भी इसे राष्ट्रीय आपदा घोषित कर केरल को 5000 करोड़ रुपए की सहायता राशि देने की मांग की। सदन के नेता जगत प्रकाश नड्डा ने कहा कि ये त्रासदी केवल केरल की नहीं बल्कि पूरे देश की है और सभी सदस्य इससे दुखी हैं। केंद्र और राज्य सरकार के नेतृत्व में जरूरी राहत और बचाव अभियान चलाया जा रहा है। केंद्र सरकार इस मामले में राज्य को जो भी जरूरत है उसे पूरा करेगी। संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा कि कोई भी राष्ट्रीय आपदा सभी के लिए चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री जॉर्ज कुरियन सुबह ही केरल के लिए रवाना हो गए हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय आपदा मोचन बल की टीम भी वहां भेजी गई है। शून्यकाल के दौरान कांग्रेस का विवेक तन्खा ने एनसीईआरटी की पुस्तकों की कमी का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि छात्रों को समय से पुस्तकें उपलब्ध कराने के लिए बुक बैंक स्थापित करना चाहिए। भाजपा की डॉक्टर मेधा विश्राम कुलकर्णी ने महाराष्ट्र में बाढ़ के कारण तबाही का उल्लेख किया और बताया कि राज्य में बाढ़ के कारण हुई घटनाओं में चौरानवे लोग मारे गए हैं। उन्होंने बाढ़ के कारण हुए नुकसान के लिए राज्य के किसानों और अन्य हितधारकों को विशेष पैकेज देने की मांग की। सपा के रामजीलाल सुमन ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आगरा में इलाहाबाद उच्च न्यायालय की पीठ स्थापित करने की मांग की। तृणमूल कांग्रेस की डोला सेन ने पश्चिम बंगाल का नाम बदलकर बंगला करने की मांग की। और इसी के साथ ही Sansad Samachar में इतना ही। नमस्कार।